OM stitching channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
plazo बनाने के लिए मैंने दो मीटर कपड़ा लिया है और इसको एक बार ऐसे फोल्ड कर लिया है। ऐसे फोल्ड करने के बाद हम इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। अब ये कपड़ा हमारा चार लेयर में हो गया है। अब हम ऊपर की साइड से इस किनारी को कट कर देंगे। अब हम ऊपर की साइड में ढाई इंच पे एक निशान लगाएँगे इलास्टिक डालने के लिए। अब हम इस निशान से नीचे की साइड में लंबाई के लिए निशान लगाएँगे। तैयार लंबाई चाहिए हमें साढ़े छत्तीस इंच और एक इंच का हम इसमें मार्जिन रखेंगे सिलाई के लिए, तो साढ़े सैंतीस इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब हम यहाँ पे हिप का चौथाई भाग लेके उसमें ढाई इंच की लूजिंग जोड़ देंगे। तो हिप का नाप है बयालीस इंच, उसका चौथाई भाग हुआ साढ़े दस इंच। साढ़े दस इंच पर निशान लगा देंगे और ढाई इंच की इसमें हम लूजिंग जोड़ देंगे, तो तेरह इंच पे हम निशान लगा देंगे। अब इस निशान से नीचे की साइड में हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। आसन के लिए निशान हम चौदह इंच पे लगाएंगे और इस निशान को ऐसे नीचे तक सीधा कर देंगे। अब इस जगह पर ढाई इंच आगे की साइड में बढ़ा देंगे। अब इसमें हम गोलाई कर देंगे। अब हम मोरी के लिए निशान लगाएंगे। मोरी के लिए निशान हम नौ इंच पे लगाएंगे। अब हम इस स्केल को ऐसे रखेंगे और निशान लगा देंगे। यहाँ पे हम थोड़ी सी गोलाई कर देंगे। अब हम यहाँ से इसकी cutting कर देंगे। मैंने इसकी cutting कर दी है। अब हम इसकी सिलाई शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे खोल लेंगे और इन दोनों पर्दों को मैंने ऐसे रख लिया है। इनकी सीधी सीधी साइड एक साइड में है और सबसे पहले हम आसन जोड़ेंगे। ऐसे सिलाई लगा के हम आसन जोड़ देंगे और ऐसे ही हम दूसरी साइड में भी सिलाई लगा के दूसरी साइड का आसन जोड़ देंगे। मैंने दोनों साइड के आसन जोड़ दिए हैं। अब हम नीचे की साइड में इसको ऐसे डबल फोल्ड करेंगे उल्टी साइड में और सिलाई लगा देंगे। इसके बाद हम इसको ऐसे कर लेंगे। ऐसे करने के बाद हम इसको ऐसे सिलाई लगा देंगे इस पर। मैंने इसकी मोरी को फोल्ड कर दिया है और इस पर ऐसे सिलाई लगा दी है। अब हम इसकी बेल्ट तैयार करेंगे। तो पहले हम इसको आधा इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम इसको डेढ़ इंच और फोल्ड करेंगे और ऐसे सिलाई लगा के हम बेल्ट तैयार कर लेंगे और थोड़ी सी जगह हम खुली छोड़ देंगे इलास्टिक डालने के लिए। मैंने बेल्ट तैयार कर दी है, ये मैंने थोड़ी सी जगह खुली छोड़ दी है इलास्टिक डालने के लिए। अब मैं इसमें इलास्टिक डालूंगी। ये मैंने इकतीस लंबी इलास्टिक ली है, इकतीस इंच लंबी इलास्टिक ली है और इसको सेफ्टी पिन की सहायता से इसमें डाल दूंगी और इलास्टिक डालने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। मैंने इसमें इलास्टिक डाल दी है और खुली हुई जगह को भी सिल दिया है। आप चाहें तो इलास्टिक के बीच में एक सिलाई लगा सकती हैं। अब हमारा प्लाजो बन के तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।